NEWS STATION, जहां न्यूज पहुंचे सबसे पहले। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नीचे दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि सारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे।
दस बजकर दस मिनट। जी हाँ, घड़ियों के विज्ञापन या घड़ी के शोरूम में बंद पड़ी घड़ी में आपने अक्सर ये समय देखा होगा, गौर नहीं किया कोई बात नहीं, कुछ क्षणों के लिए फ्लैशबैक में जाएं तो आपको याद आ जाएगा, और अगर याद न आए तो किसी घड़ी के शोरूम पर जा सकते हैं, नहीं तो गूगल पर वो अल्क्लो की तस्वीरें सर्च कर लीजिए, आपके सामने जो घड़ियां आएंगी उनमें समय दस दशमलव एक शून्य होगा। ऐसे ऐसे तर्क भी दिए जाते हैं। दुनिया भर में घड़ी बनाने वाली सैकड़ों कंपनियां हैं, लेकिन सभी घड़ियों में फैक्ट्री से ही इनकी सुइयां दस दशमलव एक शून्य पर रुकी रहती हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि अब्राहम लिंकन की मौत इसी समय हुई थी, जबकि कुछ लोग बताते हैं कि रिस्ट वॉच के जनक पटेक फिलिप की मौत इसी समय हुई थी, इसलिए घड़ियां इसी समय पर रुकी होती हैं, लेकिन इन सब में सच्चाई नहीं है। दूसरे विश्व युद्ध से संबंध घड़ी की सुइयों के दस दशमलव एक शून्य पर रहने के पीछे एक तर्क ये भी दिया जाता है कि साल उन्नीस सौ पैंतालीस में दूसरे विश्व युद्ध के समय हिरोशिमा या नागासाकी में से किसी एक शहर पर गया था, उसके काफी करीब है। नागासाकी पर स्थानीय समय के अनुसार सुबह ग्यारह दशमलव शून्य दो बजे ये बम गिराया गया था, जबकि हिरोशिमा में छह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को सुबह आठ दशमलव एक पाँच बजे परमाणु बम गिराया गया था। We for victory. जब घड़ी की सुइयां दस दशमलव एक शून्य पर होती हैं तो ये अंग्रेजी के अक्षर वी का आकार बनाती हैं। वी को विक्टरी यानी जीत से जोड़ा जाता है, इसलिए भी दुनिया भर की घड़ी निर्माता कंपनियों की घड़ियों की सुइयां यहीं पर ठहरी रहती हैं। क्या कहती हैं कंपनियां? एक मशहूर घड़ी निर्माता कंपनी का कहना है कि इस सवाल का जवाब बेहद आसान है। कंपनी ने कहा, जब घड़ी की सुइयां दस दशमलव एक शून्य पर होती हैं तो ये एक स्माइल की तरह दिखती हैं। घड़ी निर्माता कंपनियां चाहती हैं कि उनका उत्पाद ग्राहकों के लिए मुस्कुराते चेहरे की तरह दिखे। इसका एक और फायदा ये होता है कि कंपनी का ट्रेडमार्क या लोगो घड़ी के डायल के ऊपरी हिस्से में बारह अंक के ठीक नीचे स्पष्ट दिखाई देता है। ये भी कुछ कारण है। दस दशमलव एक शून्य एक ऐसा समय है जब घड़ी की दोनों सुइयां एक दूसरे को ओवरलैप नहीं करती हैं। इसकी वजह से घड़ी का पूरा नजारा दिखता है। यही नहीं, आमतौर पर रिस्ट वॉच में तीन, छह व नौ की जगहों पर तारीख दर्शाई जाती है। तारीख दर्शाने का कोई निश्चित स्थान नहीं है डॉट, लेकिन आमतौर पर इसे तीन, छह या नौ के पास ही दर्शाया जाता है। दस बजकर दस मिनट। जी हाँ, घड़ियों के विज्ञापन या घड़ी के शोरूम में बंद पड़ी घड़ी में आपने अक्सर ये समय देखा होगा, गौर नहीं किया कोई बात।